तुम सोरी करो डाक्टरों को तो मैं गया अंदर वाड में पड़ी थी मेरी बाजी तो अब मैंने देखा उसे कड़े हुए था हम लोग फिर वो अंदर सुप्रेडेंट था कौन था उन्हों ने वो कर रहे थे क्या है किसके यह नाम अगारा पूछ रहे थे बता रहे थो तो इदर से फिर डाक्टरों को जत्था आया जिसके साथ इनके साथ गाड़ भी थे हैं कंपोर्टर भी थे तकरीब बीस पच्चीस बाइस तेस आदमी के करीब थे वो मैं खड़ा था और मेरा बनवाई था तो यह डाक्टर जो था उसने आन के उसको मारा पहले उसने तो फिर और जो डाक्टर थे उसके उपर पाड़ गया मैं उसको बचाने के लिए उसके उपर गया तो इननों मेरे कमारा मेरी गर्दन काल से सोर नी सकता हूं मैं बैठा हूं क्या हम लोग बैशतगर थे कि यहां हमारी बच्ची बारा साल उसकी उमारा एक दिन के अंदर उसकी आए कहानी को शुरू करते हैं यह कहानी एक ऐसे शक्स की है जो टांक के रहने वाला है और उसकी बेटी की तबीयत नहायत खराब होती है वो अपने बेटी को लेकर एमबॉलेंस में मुलतान जा रहा होता है भकर पहुचने पर उसकी बेटी की तबीयत मजीद नासाज हो ज जाता है और वहाँ पर on duty डॉक्टर के पास जाकर ये कहता है कि हुजूर मेरी बेटी की तबीयत चेक कर लीजिए इसके तबीयत बहुत नाजुक है मैं से बड़ी शहर लेकर जा रहा हूँ आप जल्दी से चेक कर लें कि इसकी सांसे चल रही है या नहीं चल रही है इस पर ड इस पर डॉक्टर दोबारा घुसे से कहता है कि इसे वाड में लेकर जाओ बाप अपनी बेटी की आखरी सांसे देख कर डॉक्टर से बोला कि आप में इंसानियत नाम की कोई चीज है मुल्तान पर रहे है तुसा बखर नजी के बखर वाल वंजो बखर अब इसा आए है ता असपटाल दा पूछ ए दर असपटाल की रही जा ति असपटाल दासा को नहीं पता है असा एक बैकन पूछ के उना के सामने रस्ते ते लगे वंजी यह अस्पताल है असा उता अस्पताल पहुंचे हैं लोगां कर पता की ते दो अमर्जंसी वाट के रही ही के लोगां उताओं दे रहे एक जी जे रहे खुंट एया था या ल कौन वे आने हरुणा है इरस्ते सामने जेडर कमरा है ते लें डाक्ठर मिया यह यह अन्यर्जंसी वाट है मैं दो हाथ बान के मिनत कीती है तो मैर बानी करो एक कुछ चेक करो चेक कर अन्दाक है ता इना जे रहे मैं को आके तुआरे बास जासा ने बैठे तो आसा अगूते तुसा लगे हो जासा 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 जास चक ने कर सकते Means मैं मजबूरा मैं दो मिसालेया कीताई हुसा कीताई मैं दो हुसा कीताई एक बनाला सहीय थी गोंगानवात मिसाले मैं दिफा कीताई रू चलिो अस्पटाल natin कुछी शाय नीक currently चाहीए वाड़ गिन्गै मरीजगों उताए वाणां के इनना बिना कंपोर्टरां को डाकरां को जम्मा कार के कौन गान इने रिष्टेदारां कोन मैं कह कुई ना जान दा ता ओबची सारी जे रिये तफ उते बैड़ दे तरफ दी रहे ये फोट थी गए को लू ता उन्हें वीच बज़ जे मैरी बीबी आई ओब इने नाल रहे ग असा वलावाब सिज्चे अरे सानल यह थी हैं तो सापको इना जान पषड़ाएं परची वी ना दर्शड़दी दे कटें सारीओ आए उना साथ को आया है हैं इसा जाले मुबैल ना जान परदे दार नाल की दिवाएद यह उआ बाइब जान अब कोशिश की ती है इसवाइने आधे इस्पितालान दो असा इलाज करें ने ए मुबैलान टे मस्रूफ होनें सारी कोई परवई नहीं था पर दोक्टर घुसे में आता है और उसे कहता है कि यहां से डफा हो जाओ और शोर मत करो पाकी मौरीज परेशान हो रहे है दोस्तो कोई हैवान हो कोई परिंदा हो कोई चरिंद हो यह घटिया से घटिया भी जानवर हो तो उपने अलाद से बहुत महपत करता है वो उपने अलाद को मरता हुआ नहीं देख सकता वो एक इनसान था और सबसे बढ़कर फोज लड़की का बाप था बाप ने उस डॉक्टर के गरेबान को पकड़ा और उसे पूछा कि तुम मसीह हो या हैवान हो तुम जिलाद हो डाकू हो या डॉक्टर हो और इतने में उस परदेशी की बेटी तम तोड़ जाती है और डॉक्टर का जंगटा और जो घला था वो आकर उस बाप को तशद्दत का निशाना बनाते हैं इतना मारते हैं इतना मारते हैं कि उसे लोलुहान कर देते हैं अच्छी तरह मारने के बाद पुलीस को बलाया जाता है और उन लोगों को देशित गर्ड डिकलिर के जाता है जो सिर्फ इलाज करवाने की घर्स से आये थे उन पर प्रचा होता है और सिल्ह रह्मी के ताहद बाद में उस बाप को उसकी बेटी की मजद के साथ उसके शेहर भीज ये जाता है ताकि ये मामला मीडिया की नजर से बच सके मीडिया में मौजूद कुछ ऐसे नाम नहाद लोग अब भी उस डॉक्टर को बचाने के कोशिश में मसरूफ हैं और वो कोशिश कर रहे हैं और डॉक्टर को एक मजलूम इनसान देखा रहे हैं जिसे उन लोगों ने तशुद्द का निशाना बनाया है मैं उस बेटी से और उस बाप से माजरत खुआ हूँ क्योंकि जब उस बाप को कफन चाहिए था अपनी बेटी के लिए तो हमने उस पर F.I.R. करवाई जब उसके बाप को रोने के लिए कंधा चाहिए था तो तब हमने उसे मारा और उसे शदीद तशुद्द का निशाना बनाया इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि डॉक्टर के सर पर कोई भी चोट का निशान नहीं है सिर्फ हाथों पर चोटों के जो निशान है वो भी उस वकत पड़े जब वो जोर से मुक्का मानने के घर्स से पीछे लेकर जाता है और उस दरवाज़ा से टकरा कर चोट लग जाती है लेकिन जब वो मीडिया पर आता है तो अपनी चोटों का जिकर करता है कि मुझे उन लोगों ने इतना मारा कि मेरे सर पर चोट लगी है और हाथ पर चोट लगी है हम गुवर्मेट आफ पाकिसान से ये अपील करते हैं कि ऐसे डॉक्टर्स को जहां पर मेडिकल और टिप की असनात दी जाती है महां पर इनसानेत के असनात पर तक्सीम की जाएं और इनसानेत बे जिखाए जाए कि किस तरह किसी मजलूम के साथ बेहेव करना है किसी तरह किसी शहरी के साथ इनसाफ करना है बेहेव करना है ट्रीटमेंट करनी है हमारे माशरे का सबसे बड़ा अलमे ये है जिसके हाथ में जितना कुछ आता है वो अतने हिसे का फिराउन बन जाता है कोई आदमी कलर्क बन जाए तो वो अपने लोगों के लिए फिरौन बन जाता है कोई डॉक्टर बन जाए, कोई इंजीनिर बन जाए, महस किसी भी तबके में चला जाए और बड़ी सता पर चला जाए तो वो फिरौन दूसरे लोगों के लिए बन जाता है खुदा के वास्ते खुद में इनसानित पेदा कीजिए आपका एक घंटे की जो मस्रूफियत है उसे निकाल कर अगर आप शायद उस लड़की को दे देते तो वो आज जिन्दा होती और इतना सारा वाक्या ना होता हमारे बकर इंतजामिया डी सियो बकर और तमाम बाएसर अफराद से ये अपील है कि उस डॉक्टर का लाइसंस मनसूख किया जाए और उसे फौरी दोर पर सजादी जाए और मेरी गुजारिश है उन एंकर हजाद से जो उस डॉक्टर को डिफेंड कर रहे हैं खुदा का वास्ता है आपने अपनी कबर में जाना है कबर में पैसे में नहीं जाना है आपने जाना है और आपने उन सवालों का जवाब दे होना है अल्ला पाक उस लड़की के मखफ़ फर्माए और उसके वालत साब को सब्रे जमील अता फर्माए मिलते एक ने वीडियो में तब तक कि लिल्ला आपिस अबना बहुत साथ ख्याल रखेगा